हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक किसी न किसी कारण हमारा दूद फट जाए तो हम उससे 10 मेट में बनने वाली ऐसे स्वीट डिश बना सकते हैं स्वीट डिश बनाने के लिए हमें ये सारी इंग्रीडियन्स लगेगे रेसिपी ज़रूर ट्राइ करना आपको पसंद आएगी तो रेसिपी शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने लिया है एक लीटर फटा हुआ दूद अब हम स्ट्रेइनर के हेल्प से फटेवे दूद को छान लेंगे यहाँ पर मैंने स्ट्रेइनर का यूज किया है आप चाहे तो कोई भी पतलाई कॉटन की कपड़े से चान सकते हो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से प्रेस करके जो भी एकस्ट्रा पानी है पनीर में वो मैंने निकाल लिया है नेक्स्ट हम एक गरम पैन में हाफ टीस्पून गी लेगे यहाँ पर मैंने थोड़ा ही गी यूज किया है आप चाहे तो थोड़ा जादा गी यूज कर सकते हो गी अच्छे से गरम हो जाने के बाद उसमें डाले फटे होई दूज से निकला 200 ग्राम पनीर गी के साथ अच्छे से मिक्स करे और लो फ्लेम पे 4-5 मिनिट के लिए अच्छे से पकने दे हमें पनीर को जादा भी नहीं पकाना है हमें इसे तब तक पकाना है जब तक सब एक्स्ट्रा पानी रिडियोज नहीं होता बीच बीच में इसे मिक्स करते रहिए फटेवे दूद को छानने के बाद जो फटेवे दूद का पानी रहता है वो पानी से आप चपाती या पूरी का आटा गुने फटेवे दूद के पानी से आटा गुने से हमारी चपाती या पूरी बहुती सौफ्ट बनेगी वो पानी बहुत हाइन प्रोटीन रहता तो उसे फेके ना अब आप देख सकते हो हमारे पनीर से जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो अच्छे से रिडियूस हो चुका है पानी अच्छे से सूख जाने के बाद उसमें डाले 10 ग्राम शक्कर यापे मैंने एक छोटा स्पून शक्कर का डाला है आपको मीटा जादा पसंद हो तो 2 स्पून शक्कर के डाले फिर उसमें डाले 1 एट टी स्पून इलाइची पाउडर फिर उसमें डाले 1 एंड हाफ टेबल स्पून रोज सीरप यहाँ पर मैंने रोज सिरप का यूज किया है आप कोई भी फ्लेवर का सिरप यूज कर सकते हो सब चीज को अच्छे से मिक्स कर ले यहाँ पर आप एक ड्रॉब रोज इसेंस या फूड कलर भी यूज कर सकते हो एक छोटे से बाउल में half teaspoon कॉनफला ले उसे थोड़े से पाने के साथ मिक्स करके अच्छे से उसका सलरी बनाए और उसे मिक्षर में डाल दीजिए कॉनफला सलरी डालना optional है आपको डालना हो तो डाले कॉनफला सलरी डालने से हमारे मिठाई को एक अच्छे से बाइंड करने में help होगा अच्छे से mix करके gas off कर दीजिए फिर एक प्लेट में सब मिक्षर निकाल लीजिए या पर मैंने rose flavor यूज किया है अब कोई भी अपके पसंद का flavor यूज कर सकते हो उसको अच्छे से evenly दीरे दीरे प्रेस करके उसे अच्छा सा एक shape दीजिए अच्छे से shape देने के बाद आपको जो भी dry fruit पसंद है वो डाले और थोड़े केसर और dry rose पैटल के साथ गानिश करे इस recipe को ज़रू try कीजिए और मुझे comment करके बताए कि आपकी recipe कैसी बनी और मेरे channel को like share और subscribe करना ना भूले thank you